हेलो माई डियर्ट फ्रेंड वेलकम टू माई यूटूब चैनल ऑन्लाइन क्लासेज अगर अभी तक आप लोगोंने मेरा यूटूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब आप लोग में से काफी लोगों का मुझे रिक्वेस्ट आया था कि सब्सक्राइब का इंप्लोड कीजिए जैसे कि आप लोगों को पता है अगर नहीं पता है तो मैं उपर लिंक दे रहा हूं आप लोग का टाइम टेबल का लेक्शर मैंने अप्लोड कर दिया है उसमें भी आई बटन में भी मैं लिंक दे रहा हूं तो आप आई बटन पर जाके या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर वो लेक्शर देख सकते हैं आज का जो हमारा टॉपिक है जैसे आप लोग का रिक्वेस्ट आया था कि सर इंपॉर्टन क्वेस्टन बताइए ओसी हम का ट्वे पर आप लोग देख रहे हैं मैंने OCM important question for 2020 लिख दिया है यह question बहुत important है friends देखिए chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 5, chapter 6 आप लोग को red color से दिख रहा है मैंने यहां पर एक box बनाया हुआ है box पर मैंने यह भी लिख दिया है यह box आप लोग देख रहे हैं यह box बनाया है मैंने और इस box पर लिख दिया है यह चार चेप्टर पहले पढ़ो फर्स चेप्टर का सिर्फ सबका merits and demerits पढ़ना है तो जैसे फर्स चेप्टर में आप लोग देख रहे हैं soul trading है partnership है joint Hindu family business cooperative and joint stock company है तो सपोज आप soul trading का अगर 5 merits कर लेते हो 5 demerits कर लेते हो और exam में सपोज कहीं short note की आता है features of soul trading concern तो आप merits भी लिख सकते हैं उसमें demerits भी लिखते हैं और सपोज 10 marks में question number 6 में question आ गया कि what is soul trading concern and explain the merits and demerits of soul trading concern तो आप वहाँ भी 5 points merits और 5 points demerits लिख सकते हैं मतलब मेरा कहने का मतलब है merits और demerits से ही क्या बनता है features तो आप लोग को अलग से separately features पढ़ने की कोई जरूरत नहीं chapter number 1 में जो 5 sections like soul trading partnership joint hindu family cooperative उसके बाद joint stock company उसमें आपको सिरिफ merit and demerits सबका पढ़ लेना है इतना ही बाकी important question मैं जितना भी आप लोग को अभी computer screen पर आप देख रहे हैं जितना भी important question आप लोग को दिख रहा है सिर्फ इतना ही करना है आप लोग को second chapter में भी आपको सब पढ़ना है बस communication allah topic रहेगा वो मत पढ़ो आप लोग देखे मैंने box में इसको लिख भी दिया है सिर्फ आप लोग को communication allah topic नहीं पढ़ना है अभी अगर बात के रहे हम लोग chapter 3 की chapter 3 में advantages and disadvantages of e-business करना है इसके बाद advantages and disadvantages of e-business अभी जो मैंने blue करके रखा वाई question आप पढ़ेंगे तो भी ठीक है नहीं पढ़ेंगे तो भी ठीक है तो उसके steps इसमें लिखने है तो आप लोग क्या करते है इस steps आपको मालू में अगर फिर भी आप लोग read करना चाहे 1,2,3 times read कर लीजिए यह ऐसा question है जो हमारे personal life से related है तो आप लोग को यह easily पाहट हो जाएगा अभी हम लोग चलते chapter 5 की और चैप्टर 5 में friends chapter 5 तो आपको करना ही करना है कुछ नहीं चोड़ना है जो मैंने यहाँ पर दिख रहा है आपको रेट करना से chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 5, chapter 6 में कुछ भी नहीं चोड़ना है सारे question मैंने यहाँ लिख दिए यह आपको पढ़ना ही पढ़ना है अगर आप लोग मेरा दिया हुआ इतना question कर ले तो तो मैं आप लोग को यह guarantee दिलाता हूँ कि we will get 85 plus, 85 plus आप लोग को 90 plus भी मिल सकता हूँ अगर आप लोग अच्छे से पढ़के जाते हैं कोई mistake नहीं करते हैं लिखने में तो अभी हम लोग आ जाते हैं chapter number 5 में आप लोग chapter number 5 में देख रहे है rights of consumer ओके बहुत है राइट से ओके उसमें नाइन राइट सार देर इस rights of consumer के लिए I am going to prepare, I am going to upload a separate lecture for rights of consumer बहुत ही जल्दी आ जाएगा rights of consumer और मैं आप लोग को एक अच्छा keyword code दे दूँगा जिससे आप rights of consumer पूरी lifetime नहीं बोलेंगे याद रखना जिस तरह से मैं आप लोग को बता रहा हूँ इस तरह से आप लोग को कोई भी पे बताएगा नहीं ओके येस उसके बाद देख रहे है short note on district forum दिया है क्या दिया है short note on district forum ओके अभी there are see rights of consumer हो गया short note on district forum हो गया state commission हो गया या तो short note आएगा district forum के उपर या तो state commission के उपर और देखे है ना short note on national commission इसका double benefit है आप short note आप distinction पढ़ेंगे इसका distinction तो इसका एक नहीं का आता है डि distinction आ सकता है district and state commission का या district and national commission का तो आप जब distinguish इसका पढ़ रहे है तो distinguish में आपका short note prepare हो जा रहा हो की आगे बात करते है chapter number six जो chapter number six है उसमें आप लोगों को पढ़ना है features and importance of principle of management इसका भी मेरे पास keyword अगर आप लोग चाहेंगे आप लोग comment करेंगे तो मैं इसके लिए भी separate video आप लोग के लिए बना दूँगा उसके बाद 14 principle of Henry Fayol है उसके बाद 14 principle कभी भी आज सक पूछा नहीं किया दे आज फाइफ प्रिंसिपल इनी फाइफ प्रिंसिपल of Henry Fayol और scientific principles of Taylor है वो भी पूछा जाता है तो आप लोग इस chapter number six से भी only three questions ही आपको करना हो के उसके बाद अभी मैंने यह जो screen पे आपको सकते हैं अगर नहीं पढ़ेंगे तो भी चलेगा बागी इतना तो आपको करना ही है और बागी रहा chapter number seven functions of management उसके लिए भी मैं separate video separate lecture आप लोग कर सकता हूं अगर आप लोग करते हैं तो ओके अगर आप लोग अच्छा ही है तो अभी हम लोग आते हैं distinguished की बात करते हमारा question number one जो हमारा board paper pattern होता है उसमें question number one तो objective रहते हैं ओके fill in the blank smash the pair one word उसके बाद हमारा question number to distinguish अपर distinguish भी मैंने fix distinguish बना दिया है आप लोग को इतना ही पढ़ना है और मैं आप लोग को last year का paper भी दे दूँगा उसके लिए separate lectures दूँगा मैं separate lecture upload करूँगा last year के paper में भी आप लोग चेक करेंगे last year का paper मतलब जितना भी slabus चेंज हुआ जब से हुआ है उतना मैं सब आपको देने वाला और I am going to prepare a separate video for objectives मैं आप लोग को computer screen पे जो आप question देख रहे हैं आपके स्ट्रीन पे दिखता होगा वही आपको पढ़के जाना है पहला दिश्टिंगी से स्ट्रीट कमिशन और नेशनल कमिशन यह कई बार आ चुका है और अभी भी चांसे से नेशनल कमिशन इस्टिक फोरम इन स्टेट कमिशन बाजू में आप लोग बॉक्स देख रहे हैं मैंने बॉक्स बना दिया इस फ्रॉम फिफ चैप्टर में चांसुमर प्रोटेक्शन एक्ट है 1986 उसमें से आपको लोग को पढ़ना है और यह तीन इस्टिंग्शन है यह ब कि इस्टिंग्शन दो फिफ चैप्टर से शीर है और हो सकता है एक इस्टिंग्शन वर्स्ट . मैंने कुछ common बी बनाया हूं, आप लोग नहीं को निछे दिखा रहा हूँ तो आप लोग देखते चरहें यह फिफ चेप्टर का पाहट करने का double benefit और इसमें से इक fix distinction आएगा इसमें से distinction fix है आएगा यह आएगा ओके तो आप लोग को पढ़ना ही है आगे है note मैंने note यह लिखा है some common points for any distinction of first chapter first chapter के लिए मैंने कुछ common points बनाए है first chapter के distinctions के लिए आप वो common points याद कर लिए आए थिंग देर आर 9 points वो 9 points आप पाहट कर लिए बाद में आप जैसे ही distinguish लिखते है इन exam में आप लोग को सिरिफ इसके बीच का difference बताना रहेगा बस ओपाइंस सब में लिखना रहेगा जैसे सब्सक्राइब को आपको आगया आप लिखना रहेगा अगर अगर आपको definition याद है तो अच्छी बात है definition ही दिजें formation मता हुट है इस फोर्मीश बाता ही जोडगी टैसे फोर्मों अगर कोई म éénlles है आज आप तो और वह बता है प्ता दीजी आदो आज अपर अर पिर सुले टैसे टेलिझे तो आगन्सेट का पॉइंट्स दिये और ज्यादा से ज्यादा यह तो राइट वरी यूस्पूल रहेगा यह यह कॉमन पॉइंट्स रखी आप लोग मेरिट्स पढ़ेंगे दिमेरिट्स पढ़ेंगे उसके बाद आप लोग प्रिपेर हो जाएगा अपनी हाप के सेप्रेट जाएके इस्टिं आप लोग दिस्टिंग्शन भी पढ़ेंगे और उसके बाद यू आर गोईंग तुरीड एड्वांटेजेस और डिस्टिंग्शन आपको पढ़ना है और मैं ग्यारंटी देता हूँ जितना डिस्टिंग्शन मैंने दिया जो भी क्वेश्चन दे रहा हूँ आप उतना ही पढ़िये बस उसके बाद हम लोग बात करेंगे important question for question number 3 and question number 5 question number 3 short note होता है question number 5 भी एक तरह से answer the following होता है question number 3 में 3 question आपको लिखने रहते है 5 5 marks के 15 marks का होता है और question number 5 में you have to write only 2 question 5 5 marks का 10 marks का हो जाता है okay okay yes so आगे देखिए question number 3 दिया short note any 3 short note कोई भी लिखना रहेगा any 3 question number 5 में answer the question any 2 कोई भी question लिखना रहेगा 2 okay उसके बाद देखिए क्या दिया question number 1 में first prepare all the merits and demerits of first chapter मैंने पहले भी बता दिया उपर ही आप लोगों को बता दिया कि first chapter का merit and demerit पढ़िए merit and demerits can be asked in long answer also that is question number 6 question number 6 में long answer में भी आ सकता है 10 marks के लिए okay समझा मैंने पहली बता दिया आपको soul training का पूछ सकता है joint stock का merit demerits पूछ सकता है तो merit demerits कर लेजिया automatically features तैयार हो जाता है see merit demerits कभी भी short note में नहीं आएगा merit demerits only can be asked in question number 6 for 10 marks okay अगर features पूछा तो that can be asked in question number 3 and question number 5 में अपलग short note में पूछेगा answer the following में तो अच्छा रहेगा मेरे demerits पढ़के आप features बना सकते है उसके बाद second chapter का question है यह types of partners उसके बाद आप देख रहेए advantages or disadvantages of outsourcing है मैंने उपर भी बताया आपको आगे nature of principle of management यह भी करना आपको nature nature or features एक ही होता है यह तो अगर आपको यहाँ पर suppose they ask nature यह features पूछे क्या features पूछे क्या features पूछे सपोछे और they can ask importance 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 of principle of management same आप features बाइट करो या importance बाइट करो मैंने importance की उपर importance of principle की उपर बहुत अच्छा ही notes बनाया हुआ हुए अगर आप लोग को चाहिए comment कर दिजिए मैं आप लोग को आप लोग के लिए separate lecture इक से लिए बना दूगा importance of principle of management अगर आपने वाहेट कर लिया तो अगर features आता है तो भी same points लिख दिए marks मिलेगा अच्छा marks आगे दिया disadvantages and disadvantages of e-business see my dear advantages of disadvantages of outsourcing, advantages and disadvantages of e-business करना ही है इसके बाद देखिए importance of consumer protection उसके बाद rights of consumer very very important question इसलिए मैंने rate करना से इसको dark कर दिया है आपको दिखा दिया very important आगे देखिए आगे का जो question है it's very easy and it's very common question I am going to upload a separate lecture for this okay यह जो question है na function of management का okay I have prepared a keyword में keywords अच्छे अच्छे बनाए है और common points बना दिये हैं इसके रिए इससे इसमें पूछ सकता importance, need, significance, role, benefit, advantage of any function of management that is planning, organizing, staffing, directing, controlling, coordinating यह सारे function है किसके management के तो इसमें से कोई भी question आपको पूछा जा सकता है आगे दिया है note, note में मैंने क्या लिखा है I have prepared keyword for this to be happy I will upload this if you want अगर आप लोगा comment आएगा तो मैं upload करते रहोंगा फिर आगे देखिए question number 10, same उसी से related है, question number 9 क्या था हमारा importance अगर exam में आता importance बताओ, needs बताओ, significance बताओ, role बताओ, benefit बताओ, advantage बताओ तो आप लोग को same answer लिखना रहेगा, okay आगे explain planning, organizing, staffing and directing explain इसमें करना रहेगा आप लोगो features, क्या explain करना रहेगा, features, okay अभी जो features आता है, characteristics आता है, इसमें भी आप लोग को same लिखना रहेगा, ठीक है न, yes आगे note, I have prepared keyword for this, so happy and I will upload this if you want 11 question दिया है, मैंने merit and demerits of air and water rail transport अभी आप लोग परेशान नहीं होना देखे, यह देखिए, मैंने important question बना है, important question जिजना आपको नीचे question दिख रहा है, these are important question for question number 3 and question number 5, जहाँ 3 लिखना रहेगा, यहाँ 2 लिखना है, इसका मतलब यह important question आप लोग को दिख रहे है principle, मैं तो आप लोग से यह करूँगा, कि आप लोग सारे principle रिट कर दिए, रिट कीजिए, क्यों, अभी तक तो यह 10 marks में question नहीं आया है, की principle है, Henry Fayol के principle of management की principle बताओ, but मेरा कहिना का मतलब इसलिए, मैं इसलिए read all principle बोल रहा हूं, क्योंकि, क्योंकि क्या होता है, यह जो question ह इसमें से objective prepare होता है, principle से, 14 principle पूरा read कर लेजिए, अच्छे से, 13 है characteristics, features, need and function of management, क्या characteristics होते हैं, क्या features, need and function of management, अभी यह question जो है, okay, यह characteristic, need and function of management नहीं है, friends, यह entrepreneur रहेगा, entrepreneur, okay, entrepreneur, okay, entrepreneur, आप लोगो chapter 8 देखा होगा, chapter 8 का topic है, chapter 8, okay, उसमें आपको characteristics आ सकता है, features आ सकता है, need and function आ सकते हैं, तो आप need and function अच्छे से, बाहरेट कर लेजिए, उसके बाद characteristics क्लिक दीजिए, features क्लिक दीजिए, अगला question है, types of warehouses, यह भी common question है, friends, chapter number 2 का है, यह question, types of warehouses, जिससे government warehouse, public warehouse, private warehouse, bonded warehouse, duty paid warehouse, इसका भी मैंने separate, अच्छा खासा keywords बनाया हुआ है, अगर आप लोग चाहते हैं, तो इसका भी lectures में upload करूँगा, जैसे जैसे आप लोग का comment आएगा, वैसे ही में lectures upload करने माला होगा, यह 14 question में से, आप लोग को तो 5 question लिखने ही लिखने ल chapter आप लोग को true false पढ़ने ही जरूरत नहीं, एक तरह से true or false का question number 4 रहेगा, यह में से आप लोग exam में last में attempt कीजिए, क्योंकि इसमें हमको ठोकना रहता है, यानि अपने से सोच के लिखना रहता है, जो कि अगर आप लोग पढ़ ले तो अच्छी बात है, chapter 1 से आ सकता है, chapter chapter 2 से आ सकता है, chapter 5 से आ सकता है, chapter 7 से आ सकता है, मैंने यह पर हिंदी में लिख दिया है, इन 4 chapter से एक हर एक से खंबसर एक give reason आएगा ही, तो कोई भी 3 chapter का give reason पढ़ लो, यानि आप chapter number 5, chapter number 2 and chapter number 1 का give reason पढ़ लेजिए, chapter number 7 मत कीजिए, एक chapter 1 से रहेगा, एक second chapter से रहेगा, औ और एक 5 chapters से एक रहेगा, second chapter से एक, first chapter से एक, second chapter से एक, fifth chapter से एक, seven chapter से एक, नहीं किया तो भी चलेगा, देखिए मेरे seven chapter के लिए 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 नहीं किया तो भी चलेगा, okay तो function of planning, organizing, directing, controlling, coordinating, वही वाला है, तो अगर आप यह नहीं पढ़ेगे तो भी चलेगा, बाकि आप first, second, fifth chapter अच्छे से कर लिए, अभी हम लोग आगे बढ़ते है, question number six की हो, हमारा question number six जो रहता है, आप जानते है, question number six हमारा ten marks के लिए आता है, यह बहुत important question है, और यह question के लिए minimum आप लोगों को एक question का अगर answer exam में लिखना है, तो you have to give 20 minutes देना है, और मैं आप लोग को और एक आप बता दू, paper कैसे लिखना है, paper कैसे present करना है, क्या-क्या time आप लोग को effort करना है, कि इतना time देना है, हरी questions के लिए, उसके लिए मैं separate lectures आप लोग के लिए अप लोग करने वाला हूँ, मेरा आप लोग सी यह request है, कि आप मेरे lecture को जादा से जादा शेयर कीजिए, और दो पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, second है, explain joint Hindu family business and features of joint Hindu family business, see अभी या तो joint stock company के आ सकता है, या तो joint Hindu family आ सकता है, दोनों में से sure है आएगा, आगे दिया मैंने define bank, explain types of bank, ये भी question आ चुका है, फिर question number 4, what is commercial bank, commercial bank है क्या, what is commercial bank, what is commercial bank, what is commercial bank, explain the functions of commercial bank, function of commercial bank में mostly just primary function of commercial bank, और आप लोग ये भी देखेंगे, जो function of commercial bank है, ये economics में भी है, तो आप लोग उसी का prepare कीजिए, same answer economics में लिख दीजिए, और इसके पहले मैंने आप लोग को इसमें दिखाया था, question number 3 और 5 में एक common question आता है, characteristics, features and need and function of entrepreneur, तो ये देखिए, entrepreneur का ये same question आप लोग को से mentor और का characteristic, features, need and function, ये आप लोग को economics में भी है, तो आप OC का पड़ी है, और OC economics में भी लिख सकते है, तो double benefit है, okay, yes. आगे अभी हम लोग question number 6 की बात कर रहे थे, what is commercial हो गया, फिर देखिए, define fire insurance, marine insurance, life insurance and their types, it can be asked in short note also, ये short note में भी आ सकता है, कि types of fire insurance बताओ, types of marine insurance बताओ, या write down short note on marine insurance, life insurance, ये आप prepare कर लिजिए, okay, मतलब मेरा कहने का मतलब, जैसे पहले first बताया, first, second और 5th chapter से आपको कुछ भी नहीं छोड़ना, सब अच्छे से पढ़ना है, आगे chapter number, question number 6, importance, need and significance, role, benefit, advantages, ये तो हम मैंने अभी short note में भी आप लोग को बताया था, okay, short note में भी a question आ सकता है, long answers में भी आ सकता है, short note में कैसा आएगा, बोल देगे, importance of organizing बताओ, तो आप लोग साथ and I will upload this if you want, अगर आप चाहेंगे तो, okay, same आगे दिया explain features, यहां पे भी क्या रहेगा, features रहेगा, explain features of planning, organizing, directing and coordination and controlling, इसका भी है, okay, उसके बाद ये function of management का question है, जैसे आप लोग को exam में कोई भी a question आ सकता है, इसमें से भी, आगे दिया define soul training concern, explain features of soul training concern, मैंने यहां पे लिखे, लिखे भी दिया, read five merits and five demerits is equal to features, तो five merits पढ़ लेते हैं, five demerits पढ़ लेते हैं, तो आप वो features के बराबर होता है, okay, तो मैंने यहां पे कोशिस की सारे question बता दिये, आप लोग को जितने question बता है, जितने distinction बता है, मैंने आप लोग सिर्फ इसका ही preparation कर लेजिए, मैं आप लोग से promise करता हूँ, आपको 80 अबाव आएगा, और आप लोग के लिए objective का अलग से मैं lectures upload करने वाला हूँ, last year के लिए जितने papers हुए हैं, वो सारे papers मैं आप लोग से discuss करने वाला हूँ, सब मैं आप लोग को बताऊंगा, आप लोग को इतना ही पढ़ना रहेगा, उससे कुछ भी ज्यादा नहीं है, हेलो दोस्तों, तो आप लोगोंने सारे important question देख लिए, मैं आप लोग को इतना guarantee देता हूँ, आप लोग को सिर्फ इतने ही important question मैंने दिये हैं, आप लोग को सिर्फ इतने ही important question पढ़ने, अगर आप लोग इतना important question prepare कर लेते हैं, तो मैं आपको इतना बहुत सकता हूँ, suppose आपको internet में मिलता है, suppose you get 15 marks मिल गया आपको, और यहाँ पर आपको 60 मिल गया, तो you can get good marks easily, आपको अच्छा marks मिलेगा, अगर आप लोगों को जैसे जैसे मैं बताऊंगा, मैं आगे भी guide करते functions of management का मैंने keyword बनाया हुआ है, सारे question जैसे importance of planning, organizing, directing, staffing, controlling, coordination, सारे question, importance का और features का मैंने keyword बनाया हुआ है, उसका common points बनाया है मैंने, अगर आप लोग को common points चाहिए, keyword चाहिए, तो आप लोग कमेंट कीजिए, मैं भी lecture आप लोग के लिए upload करूँगा, बाकि आगे जैसे other subject होग आप लोग का request आएगा, वैसे वैसे मैं, और topics add करते रहूँगा, upload करते रहूँगा, आप लोग जिस जो topic चाहते हो, बस comment box में लिख दीजिए, मैं यो topic आप लोग को upload करके दे दूँगा, बस यही और English से related है, अभी English से related जो भी grammar होगे, या writing skill का पार्ट होगा, जैसे आइकोन को press कर दीजिए, और अगर आप लोगों ने subscribe कर दिया है, तो thank you for watching and thank you for subscribing, आप लोग ये कीजिए, अगर आपका ये वीडियो आपके काम का है, तो it's good, अगर आपके काम का ये वीडियो नहीं है, तो please इस वीडियो को और लोगों के साथ share कीजिए, हो सकता है किसी को आप लोगों को करने वाला हूं, thank you my dear friends, keep watching, thanks my dear